हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड हाई स्कूल सिलेबस 2023 के बारे में बात करेंगे और हम लोगों के लिए सब्जेक्ट जो रहेगा वो रहेगा मैथ और फिजिक्स की। जी हाँ, आपको पता होना चाहिए झारखंड में अगर आप टीजीटी टीचर बनना चाहते हो तो आपको मैथ और फिजिक्स दोनों की परीक्षा देनी होती है। टॉपिक वाइज सिलेबस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या है, सिलेबस क्या है, ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको क्रिस्टल क्लियर आसान भाषा में इस वीडियो में दी जाएगी। अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे वाला बटन नहीं दबाया है उसे भी आपको दबा लेना है और इस वीडियो को शेयर करें जो कि सचमुच में तैयारी करने के लिए जो है कंसर्न है। दो क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछूंगा, आपको बताना है x to the power zero की वैल्यू क्या होती है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, I hope कि आप इसका आंसर दे दोगे। और दूसरा सवाल थोड़ा सा मुश्किल रहने वाला है, बट मुझे विश्वास है कि सिंस आप मैथ और साइंस के स्टूडेंट हो तो इसका जवाब तो आप दे ही दे दोगे। एक्स क्यू और प्लस वाई क्यू का फॉर्मूला क्या होता है? तो ये दोनों क्वेश्चन का जवाब आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। मैं जानना चाहूँगा कि कौन-कौन इसे सही-सही जवाब दे पाता है। चलिए अब सिलेबस की ओर हम लोग बढ़ते हैं और सिलेबस यहाँ से आप देख पाओगे। सिलेबस जो है, सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया कि मैथ और साइंस की सिलेबस मैं आपके साथ साझा करूंगा। ये पीडीएफ है और वेट अ मिनट, यहाँ पे सारी सीटों की जानकारी और जो कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं झारखंड में वो सारी जानकारी आपको यहाँ से मिल जाएगी। चलिए मैं आपको सिलेबस ही दिखा देता हूँ, ये देख लो। देखिए परीक्षा जो है वो दो पेपरों में आपकी ली जाएगी और प्रश्न पत्र होगा जो वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा, सिर्फ सब्जेक्ट को छोड़ करके। याद रखिएगा, अगर आपका हिंदी सब्जेक्ट है तो वो सिर्फ हिंदी में ही आएगा, अगर आपका सब्जेक्ट इंग्लिश है तो इंग्लिश में ही आएगा। इसी तरह से बंगाली, संथाली, नागपुरी, ये सारे सब्जेक्ट जो हैं जिस सब्जेक्ट में है उसी सब्जेक्ट I mean उसी भाषा में पूछे जाएंगे। हिंदी इंग्लिश के लिए उसके लिए ऑप्शन नहीं रहेगा। अब देखिए पेपर वन में क्या पूछा जाएगा, सामान्य ज्ञान और हिंदी भाषा की परीक्षा होगी 200 अंकों की और इसमें 200 अंक जो होंगे इसमें आप 100 प्रश्न जो होंगे वो जीके के और 100 प्रश्न हिंदी के होंगे और हर एक प्रश्न के लिए सही जवाब के लिए एक अंक दिए जाएंगे। और प्रश्न पत्र दो में 150 प्रश्न होंगे, याद रखिएगा, और प्रत्येक प्रश्न के लिए 2 अंक आपको दिए जाएंगे और गलत होने पे अंकों की कटौती नहीं की जाएगी, याद रखिएगा, कटौती नहीं की जाएगी। दोनों प्रश्न पत्रों के लिए आपको तीन-तीन घंटे का वक्त मिलेगा। और कु-, पहला पत्र जो है यानी कि पेपर वन जो है वो क्वालिफाइंग नेचर है, यानी कि सिर्फ आपको क्वालिफाइंग स्कोर को ही आगे बढ़-, जो है पीछे करना है और आप क्वालिफाई हो जाओगे, उसमें ज़्यादा नंबर लाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन पेपर टू में आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है, तभी आप जो है सिलेक्शन पा सकोगे। ये तो बोलोगे मुझे भी पता है, आपने कुछ स्पेशल बताया नहीं, लेकिन देखो अब स्पेशल जानकारी और मार्केट में हज़ारों तरह के इन्फॉर्मेशन पहले से अवेलेबल है, लेकिन कौन सी करेक्ट है ये जानना ज़रूरी है। यहाँ से देखो, गणित और भौतिकी विषय के लिए प्रश्न पत्र दो में जो है पचहत्तर प्रश्न गणित के रहेंगे और पचहत्तर प्रश्न फिजिक्स के रहेंगे, यानी कि भौतिकी के रहेंगे, यानी फिफ्टी फिफ्टी यहाँ पे मामला रहेगा। और इसी तरह से आगे वाले सब्जेक्ट के लिए देखिए, हाँ अगर वीडियो यहाँ तक किसी दूसरे सब्जेक्ट वाले ने देख ली है तो नीचे कमेंट करके अपने सब्जेक्ट का नाम लिख दें और सिलेबस के साथ, ताकि उसके ऊपर एक वीडियो मैं डेडिकेटेड बना सकूँ। अब यहाँ से देख लीजिए जीके वगैरह की इन्होंने सिलेबस दे रखी है, जिसे मैं शॉर्ट में आपके साथ कोशिश करूँगा कि साझा कर दूँ और फिर हम लोग फिजिक्स और मैथ के सिलेबस को देखेंगे। पूरी वीडियो में एक ही वीडियो से आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। आगे बढ़े उससे पहले आपको बता दूं, अगर आपको मैथ और फिजिक्स का जो हाई स्कूल का पेपर हुआ है टीजीटी का, इसके साथ ही टीजीटी के जितने भी पेपर हुए हैं, चाहे वो यूपी का हो, D triple S B, K V S, N V S या एटॉमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटी, ये सारे सेंट्रल गवर्नमेंट के मैंने आपको एग्जाम्पल गिनाए हैं। आर्मी स्कूल के, तो ये सारे पेपर आपको ओनली हंड्रेड रुपीज़ में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। I repeat, सौ रुपये में ये सारे पेपर आपको मिल जाएंगे। बहुत सारे पेपर यहाँ पे आपके लिए होने वाले हैं। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. तो चलिए पेपर वन की जानकारी आपके साथ में साझा करता हूँ। पेपर वन में सिलेबस का अंबार लगा हुआ है। भारत के सभी संस्कृति, भारत की जो संस्कृति है, सभ्यता है, यहाँ के जो प्रमुख मंदिर हैं, इसके अलावा जो बेहतरीन स्थान है और भारत में जो भी वैज्ञानिक प्रगति हुई है उससे क्वेश्चन पूछा जाएगा। समसामयिक विषय से क्वेश्चन पूछा जाएगा, यानी कि करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ पे भारत का इतिहास, भूगोल, संस्कृति, पर्यावरण, सारे प्रश्न पूछे जाएंगे। भारत का जो स्वतंत्रता आंदोलन है अठारह सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक, ये सारे इन ईयर के बीच में जो भी घटनाएं महत्वपूर्ण घटी है इसके बारे में आपको पढ़ लेना है। इसके अलावा भारत में जो पंचायती राज का जो स्ट्रक्चर है उसको आपको अच्छे से पढ़ लेना है, पंचवर्षीय योजनाओं को अच्छे से पढ़ लेना है और झारखंड जीके को भी पढ़ना है, याद रखिएगा। सामान्य ज्ञान में क्लास टेन तक के एनसीईआरटी बुक को अगर आप फॉलो करते हो तो सामान्य ज्ञान आपका काम बना देगा। रीजनिंग की बात करें तो नॉर्मल रीजनिंग जो है वो पूछे गए हैं, जो भी आज के पहले सीजीएल में या फिर कक्षपाल के एग्जाम में या फिर दरोगा वाले एग्जाम में, तो उसके भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में इंक्लूड करके आपको दे दूंगा। मेंशन जरूर कर देना आप ईमेल में। आगे देखिए झारखंड राज्य से क्या पूछा जाएगा। झारखंड राज्य का भूगोल पढ़ना है, इतिहास पढ़ना है, सभ्यता, संस्कृति, भाषा, साहित्य, झारखंड के जो स्थान हैं, खनिज लवण यहाँ पे जो मिलते हैं, उद्योग यहाँ पे कौन-कौन से लगे हुए हैं और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में झारखंड का क्या योगदान रहा था, जैसे कि हजारीबाग में भूदान आंदोलन किया गया था। इसी तरह से बिरसा मुंडा के द्वारा जो है बहुत सारे आंदोलन किए गए हैं और अगर मैं दुमका की बात करूँ तो सिद्धू कानू का बहुत योगदान है। तो इनको आपको पढ़ लेना है। झारखंड के जो खेल खिलाड़ी हैं, झारखंड की जो विकास योजना है, झारखंड की जो पर्सनालिटीज़ है, उनके बारे में आपको पढ़ लेना है। अब बात करते हैं पेपर टू, और पेपर टू में आपका सब्जेक्ट आपको पता है, आपका सब्जेक्ट रहने वाला है फिजिक्स और मैथ। ये सिलेबस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी से आपका जो है जॉब लगने वाला है। पेपर वन तो क्वालिफाइंग नेचर का था।
फिलहाल मैं आपको अब देखो ये रहा हिंदी का विषय, हिंदी के लिए अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा, अलग-अलग सब्जेक्ट की अलग से वीडियो बनेगी। संस्कृत का विषय रहा, ये देखो मैथ का रहा। मैथ और फिजिक्स दोनों पढ़ना है, याद रखिए, सिर्फ मैथ वाला वीडियो देखकर फुर्मत हो जाना। यहाँ से देखिए सबसे पहले मैं आपको मैथ वाला ही वीडियो दिखा दे, ये देखो ये मैथ का सब्जेक्ट है। अलजेब्रा पढ़ना है, अलजेब्रा की बुक आप ले लीजिएगा। और एक और बात, अगर आपको बुक के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए जहां से मैं हर एक बुक की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूं और वो बुक परचेस करके आप जो है तैयारी में लगोगे, तो उसके लिए आप नीचे कमेंट कीजिएगा बी डबल ओ के, मुझे भी पता चले कि वीडियो आपने यहाँ तक देख लिया है। और बुक के ऊपर I promise जैसे ही पचास कमेंट आते हैं मैं अगली वीडियो बना दूंगा। मैंने प्रॉमिस करा था कि जैसे ही सबसे ज़्यादा जिस विषय के कमेंट आएंगे तो फिजिक्स और मैथ का आया, मैंने वीडियो बना दिया। चलिए यहाँ से देख लेते हैं कि करके सेट थ्योरी के लिए क्या-क्या पूछा जाएगा सेट थ्योरी में। देखिए डी मॉर्गन लॉ आपको पढ़ लेना है, काउंटेबल और अनकाउंटेबल सेट को पढ़ना है, सेट मैपिंग को पढ़ना है। अलजेब्रा की बात हो रही है जिसमें सेट थ्योरी की ये बातें थी। अब देखिए थ्योरी ऑफ इक्वेशन अलग से एक बुक आता है, उसमें आपको relation between root and coefficient को पढ़ना है। क्या पढ़ना है? रूट्स एंड कॉफिशिएंट को। इसके अलावा ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इक्वेशन पढ़ना है, सिमेट्रिक फंक्शन ऑफ रूट पढ़ना है। क्लियर हो गई बातें। टॉपिक को लिख लीजिए और एक एक टॉपिक को यूट्यूब के माध्यम से पढ़िए या बुक से पढ़िए और टॉपिक को हाईलाइट करते जाइए कि मैंने ये टॉपिक पढ़ लिया है। चलिए डिफरेंशियल कैलकुलस के बारे में बात कर लेते हैं। और डिफरेंशियल कैलकुलस में आपको फंक्शन पढ़ना है, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ना है, सक्सेसिव डिफरेंशिएशन पढ़ना है, लेबनिज थ्योरम पढ़ना है, पार्शियल डिफरेंशिएशन पढ़ना है, यूलर्स थ्योरम और टेंजेंट एंड नॉर्मल। देखो टेंजेंट के स्पेलिंग इन्होंने गलत लिख दी है और नीचे कमेंट करके बताना कि मैं सही लिख रहा हूँ या इन्होंने सही लिखा था। देखिए टेंजेंट के स्पेलिंग ये होनी चाहिए, मुझे लग रहा है यहाँ पे इन्होंने गलत लिख दिया है। नीचे कमेंट करके आप लोग बताइएगा। अब देखिए इंटीग्रल कैलकुलस के बारे में क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा। Indefinite integration for trigonometric relation and irrational function, rational और सॉरी रैशनल या रिलेशन नहीं है, I am sorry, rational और इरेशनल फंक्शन को पढ़ना है, प्रॉपर्टीज ऑफ डिफिनिट इंटीग्रल को पढ़ना है, इसके अलावा रिडक्शन फार्मूला पढ़ना है, differential equation on first order on first degree भी आपको पढ़ लेना है। दोनों की बात की जा रही है यहाँ पे, दोनों को आपको पढ़ना है। अब देखिए पॉइंट नंबर फोर की ओर आएंगे। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में क्या पढ़ना है, standard equation of parabola, ellipse, hyperbola, tangent and normal. देखो यहाँ इन्होंने टेंजेंट सही लिखा था, मैंने गलत, एक्चुअली इन्होंने जो है गलत लिखा था आगे में। आगे देख लो डायमीटर एक्सक्लूडेड है, डायमीटर आपको नहीं पढ़ना है। बहुत अच्छी बात है, इन्होंने बता दिया कि क्या नहीं पढ़ना है। आगे देखिए कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और थ्री डायमेंशन के बारे में क्या पढ़ना है, डिफरेंट डिफरेंट कोऑर्डिनेट सिस्टम और रिलेशन बिटवीन देम, ये पढ़ लेना है आपको। डायरेक्शन कोसाइन पढ़ लेना है और प्लेन स्ट्रेट लाइन को पढ़ लेना है। क्लियर हो गई बात है। अब देखिए ट्रिगोनोमेट्री में क्या पढ़ना है, डी मॉरियस थ्योरम, ये भी शायद उन्होंने गलत लिखा है, डी मॉरियस थ्योरम होना चाहिए, खैर देख लेंगे इसके बारे में भी। और इसका एप्लीकेशन पढ़ना है, कॉम्प्लेक्स आर्गूमेंट पढ़ना है और जॉर्जी सीरीज को भी पढ़ लेना है, समीशन ऑफ सीरीज भी पढ़ लेना है। आपने डिग्री वन में ये सारी चीज़ें पढ़ी थी। देखिए डिग्री वन जब थ्री इयर्स का होता था उसकी बात हो रही है, अभी भी थ्री इयर्स का ही ग्रेजुएशन है, बट अभी सेम वन में आपको ये चीज़ें देखने को मिलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत ही गंदी हैंडराइटिंग थी एक्चुअली। ये तो मैथ का सिलेबस हुआ ख़त्म, ठीक है। मैथ की बुक के लिए जो है नीचे मैथ बुक लिख देना, फिजिक्स के लिए लिखोगे तो फिजिक्स के लिए अलग से एक वीडियो बन जाएगी। आगे देखिए, अब बात करते हैं पेपर वन फिजिक्स की। देखिए पेपर टू आपका क्या रहेगा, मैथ रहेगा। अब देखिए जनरल फिजिक्स में पहला जो टॉपिक है वो क्या पढ़ना है आपको, vectors and properties of vector, ये पढ़ लेना है आपको। आगे देखिए रिलेटिव वेलोसिटी पढ़ना है, प्रोजेक्टाइल पढ़ना है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन पढ़ना है, वर्क एनर्जी पढ़ना है, पावर पढ़ना है। बहुत सारा टॉपिक है इसमें, पढ़ना तो पड़ेगा। ग्रेविटेशन पढ़ना है और मैं आपको सलाह दूंगा क्लास एट नाइन टेन के एनसीईआरटी को पढ़ लीजिए। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस पड़े हुए हैं, उनसे सबसे पहले जो पुराने, अब वेलोसिटी आपको नहीं पता और रट के थ्योरम पढ़ लोगे क्या फ़ायदा होगा। ग्रेजुएशन में ये आपने काम कर लिया है, वेलोसिटी और एसेलरेशन के बीच आपको डिफरेंस नहीं पता है, स्पीड और वेलोसिटी में क्या डिफरेंस है, एसेलरेशन और वेलोसिटी में क्या डिफरेंस है, ये अगर आप नहीं समझ पाओगे तो इन टॉपिक को कहाँ से समझ पाओगे। तो बेसिक से शुरू कीजिए और जिन्होंने ऐसे तैसे पढ़ाई कंप्लीट कर ली है, बेसिक नहीं पढ़ोगे सिलेक्शन तो आपका होने से रहा। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन पढ़ लेना है, वर्क एनर्जी पावर पढ़ लेना है, ग्रेविटेशन पढ़ लेना है, स्केप वेलोसिटी पढ़ना है, केपलर का लॉ ऑफ प्लेनेटरी मोशन पढ़ना है, elementary law of idea, law कहाँ था भाई, मैं क्या पढ़ रहा हूँ, यहाँ से देख लो, elementary idea of surface tension पढ़ लेना है, एंगल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट पढ़ लेना है और विस्कोसिटी एलिमेंट्री आइडियाज़ को पढ़ लेना है। अब देखिए रिलेटिविटी में क्या पढ़ना है, special theory for of relativity and Lorentz transformation को भी पढ़ लेना है, length contract and time dilation पढ़ना है, velocity dependence on mass, mass energy और इक्विवेलेंस को पढ़ लेना है। आगे देखिए हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स की बात कर लेते हैं। ये टॉपिक एक मिनट ये देख लो, इसमें क्या क्या पढ़ना है, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस पढ़ना है, जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स पढ़ना है, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। देखो थर्मोडायनेमिक्स को अच्छे से पढ़ लेना, ये बार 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 टॉपिक आ रहा है। आइसोथर्मिक पढ़ना है, एडियाबैटिक पढ़ना है, इसके अलावा जो प्रोसेस है इसका वो भी पढ़ना है, रिजर्व, रिजर्वेबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस को भी पढ़ना है, सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स पढ़ना है और कार्नोट इंजन और इसकी जो इफिशियंसी है वो आपको पढ़कर जाना है। ऑप्टिक्स में देखिए क्या पढ़ना है, सिंपल और कंपाउंड माइक्रोस्कोप को पढ़ना है, हाइजेन का प्रिंसिपल पढ़ना है, इंटरफेस ऑफ लाइट पढ़ना है, एलिमेंट्री आइडियाज़ को आपको पढ़ लेना है। अब देखिए इलेक्ट्रोस्टैटिक्स एंड मैग्नेटिज्म में गैस का जो थ्योरम है वो पढ़ना है, इसका एप्लीकेशन क्या होगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है, field on point due to the electric dipole वो पढ़ लेना है, कैपेसिटर्स पढ़ लेना है, कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर सीरीज और पैरेलल में जो होता है, है ना, ऐसे ये हुआ, ये हुआ पैरेलल में और एक ही लाइन में जो होगा वो होगा सीरीज में। इसके अलावा देखिए मैग्नेटिक हाइड्रोस्टिक्स पढ़ लेना है, क्लासिफिकेशन ऑफ मैग्नेटिक मटेरियल पढ़ लेना है। अब देखिए कलर करंट इलेक्ट्रिसिटी के बारे में किरचॉफ लॉ को पढ़ना है और इसका एप्लीकेशन को पढ़ लेना है। व्हीटस्टोन ब्रिज देखिए ये सारे प्लस टू में, जी हाँ आपने आईएससी में इन चीज़ों को पढ़ा था तो प्लस टू वाले बुक से आपका ये काम निकाल देगा। आगे देखिए heat effect of current, Biot Savart's का लॉ पढ़ना है, फैराडे का लॉ पढ़ना है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का लॉ पढ़ना है और लेंस का लॉ पढ़ लेना है। करंट इलेक्ट्रिसिटी की बात हो रही है। अब देखिए एटॉमिक और न्यूक्लियर फिजिक्स में क्या पढ़ना है, स्ट्रक्चर ऑफ एन एटम पढ़ना है, बोर का थ्योरी पढ़ना है हाइड्रोजन एटम के बारे में, हिंजनबर्ग का अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल पढ़ना है और श्रोडिंजर्स का इक्वेशन पढ़ना है। पता नहीं कैसे पढ़ते हैं इसे, बट आप समझ लेना। आगे देखो अब इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक्स में क्या पढ़ना है, इंट्रिंस और एक्सट्रिंस जो सेमीकंडक्टर हैं वो पढ़ना है, पीएन जंक्शन डायोड पढ़ना है, जेनसर डायोड पढ़ना है, हाफ वेव और फुल वेव रिफ्लेक्टिव्स पढ़ना है, पीएनपी और एनपीएन पढ़ना है और इसके जो कैरेक्टरिस्टिक है कॉमन में, जिसका बेस और कॉमन इराइट कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है वो पढ़ लेना है, डेसिमल और बाइनरी सिस्टम को पढ़ लेना है और इसके जो इंटर कन्वर्जन है और बेसिक लॉजिक है और ट्रुथ टेबल है, ये सारी चीज़ों को पढ़ लेना है और बॉलियन अलजेब्रा को पढ़ लेना है। तो ये था फिजिक्स का सिलेबस और मैथ का सिलेबस। अगर आपको इसके ऊपर जो है बुक की वीडियो चाहिए तो बी डबल ओ के बुक, और फिजिक्स की चाहिए तो फिजिक्स लिख देना बाद में, मैथ की चाहिए तो मैथ की लिख देना। वीडियो यहाँ तक देख ली है और पूरी देख ली है तो एक बार नीचे कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखें ताकि मुझे पता चल सके वीडियो आपने यहाँ तक लिखी जो है देखी है, लिखी तो नहीं है देखी है, तो जय हिंद नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर पहुँचाएँ, हो सकता है कि जिनके साथ आपने ग्रेजुएशन करा है उनसे फिर से आपकी जो है बातचीत शुरू हो जाए और आप एक दूसरे के बारे में जान सको और बुक जो है लेन देन करके पढ़ सको और आपका थोड़ा सा जो है पैसे की बचत हो पाए। तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें उन तक, उन दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाएं और लाइक एक बटन जो है, लाइक का बटन जो है उसे ज़रूर दबा देना है और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना है। Thank you so much for watching this video, have a good day.